दोस्तों महेंदर सिंग धोनी की कप्तानी वाली चिन नई सूपर फिंग्स ने IPL 2021 की ट्रोफी पर अपना कब्जा जमा लिया है और महेंदर सिंग धोनी IPL को चौती बार जीत कर अपने कमबैक की सुनहरी कहानी लिखने में काम्याब हुए हैं लेकिन IPL खतम हुए अभी 24 घंटे भी नहीं बीते हैं कि महेंदर सिंग धोनी देश की सेवा में वापस लोटा है और उन्होंने भारतिय टीम के बायो बबल को बतार मेंटौर जोईन कर लिया है जी हाँ दोस्तों ये सबसे बड़ी खबर है जो हम आपको सबसे पहले स्पोर् चुके हैं जैसा कि आप जानते हैं कि रोहित शर्मा की कप्तानी वाली मुंबई इंडियन्स और विराट कोहली की कप्तानी वाली रॉयल चलेंजर बैंगलोर जैसे टीमें IPL से काफी पहले ही बाहर हो चुकी थी और इसकी वज़े से ये सारे खिलाडी टीम इंडिया के बा टीम भी अपने माही भाई को दोबारा टीम बस में पाघकर काफी खुश है और मेहंदर सिंध धुनी से हर खिलारी बाचीत कर रहा है और मेहिंदर सिंध धुनी ने बतावर मैंटबैक अपना काम शुरू भी कर दिया है जैसा कि आप जानते ही हैं कि 18 तारीख को टीम ICC World T20 के बाद कप्तानी छोड़ने का एलान कर चुके हैं ऐसे में ये उनका बतौर कप्तान पहला और आखरी T20 World Cup होने वाला है कप्तान विराड कोली अभी तक टीम इंडिया को कोई भी ICC ट्रोफी दिलाने में नाकाम रहे हैं अब एक बार फिर से वो महेंदर सिंग धोनी के साथ मिलकर टीम इंडिया को World Cup जिताने के लिए मैदान पर उतरेंगे और IPL जीतने से चुकने के बाद वो किसी भी हाल में भारत को World Champion बनाने में कोई कसर नहीं बाकी रखेंगे अब देखना ये है कि क्या IPL जीतने के बाद कप्तान महेंदर सिंग धोनी मेंटर महेंदर सिंग धोनी वन के भारत को T20 World Cup जितवा पाते हैं या नहीं तो दोस्तो महेंदर सिंग धोनी के टीम इंडिया में बतार मेंटर शामिल होने की ये खबर सुनकर आप कितने एकसाइटेड हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताईएगा कॉमेंट बॉक्स में अपने उपिनेल लिख के भी जरूर बताईए और बने रही है स्पोर्स इंकाउंटर के साथ